प्राइम टाइम बुलेटिन में मैं शैला आपका स्वागत करती हूँ। शुरुआत करते हैं कुछ प्रमुख खबरों से। सुप्रीम कोर्ट ने ओबीसी आरक्षण पर ऐतिहासिक फैसला दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आरक्षण मेरिट के खिलाफ नहीं है, बल्कि सामाजिक न्याय है। कोर्ट ने किसी परीक्षा में मेरिट के साथ आरक्षण व्यवस्था लागू किए जाने को सही ठहराया है। जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस ए एस बोपन्ना की बेंच ने गुरुवार को नीट पीजी में आरक्षण दिए जाने के खिलाफ दाखिल सभी याचिकाएं खारिज कर दी और कहा कि मेरिट के साथ आरक्षण भी दिया जा सकता है, इसे विरोधाभासी नहीं मानना चाहिए।
बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने नीट पीजी के मामले में 7 जनवरी को फैसला सुनाया था। अपने फैसले में शीर्ष अदालत ने केंद्र को मेडिकल पाठ्यक्रमों में अखिल भारतीय कोटा सीटों पर ओबीसी को 27 फीसदी और ईडब्ल्यूएस को 10 फीसदी आरक्षण प्रदान करने की अनुमति दी थी, लेकिन कोर्ट ने उस वक्त इस फैसले को लेने के कारण को विस्तार से नहीं बताया था। अब इसे अनुमति देते हुए गुरुवार को कोर्ट ने कहा कि आरक्षण योग्यता के विपरीत नहीं है, बल्कि इसके वितरण प्रभाव को आगे बढ़ाते हैं। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट में आरक्षण के खिलाफ कई याचिकाएं दायर की जा चुकी है। दलील यह थी कि ईडब्ल्यूएस कोटे का लाभ सालाना आय 8 लाख रुपए तक को दी जाती है, जो कि सही नहीं है। दलील देने वाले का तर्क है कि इतनी इनकम वाला परिवार आर्थिक रूप से पिछड़ा नहीं होता, लेकिन इसके जवाब में कोर्ट ने कहा था कि यह मापदंड सही है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आरक्षण मेरिट के खिलाफ नहीं है, बल्कि सामाजिक न्याय है। जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस ए एस बोपन्ना की बेंच ने गुरुवार को नीट पीजी में आरक्षण दिए जाने के खिलाफ दाखिल सभी याचिकाएं खारिज कर दी और कहा कि मेरिट के साथ आरक्षण भी दिया जा सकता है, इसे विरोधाभासी नहीं मानना चाहिए। अब ऐसे में जो महानुभाव आरक्षण को लेकर अक्सर पिछड़े वर्ग पर सवाल उठाते रहते हैं, उन्हें किसी पार्टी या व्यक्ति विशेष ने विरोध नहीं किया है, बल्कि संविधान के प्रति श्रद्धा भाव रखने वाले सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला सुनाया है, जिससे ऐसे लोगों को एक भारी भरकम जवाब मिल गया है कि आरक्षण क्यों जरूरी है। Bureau report, Equality News.
Madhya Pradesh स्थित इंदौर की जेल अधीक्षक अपने जेल में कराए गए शारीरिक विकास के लिए टूर्नामेंट को लेकर फिलहाल सुर्खियों में हैं, जिसे लेकर जेल डीजी अरविंद कुमार ने इंदौर केंद्रीय जेल अधीक्षक की कार्यशैली को देखते हुए प्रशंसा भी व्यक्त की।
इंदौर के सेंट्रल जेल में भी कैदियों ने प्रतियोगिता के दौरान चौके छक्के लगाए। इस आयोजन में लगभग 11 टीमों ने भाग लिया। जेल प्रीमियर लीग में ब्लैक पैंथर और लॉयंस टीम को रखा गया था। 17 दिन क्रिकेट आयोजन चला। फाइनल मुकाबला ब्लैक पैंथर टीम ने जीता। इस प्रकार के आयोजन को देखते हुए केंद्रीय जेल इंदौर के कैदियों में एक उत्साह का माहौल बना हुआ था। कैदियों में से जो क्रिकेट में हिस्सेदारी लेने पहुंचे थे, उनको ड्रेस कोड भी दिया गया था। इंदौर जेल अधीक्षक श्रीमती अलका सोनकर द्वारा आए दिन कैदियों के बीच प्रेम बना रहे हैं और भविष्य में कोई अपराध न करे, इस प्रकार के कार्यक्रम कराए जाते हैं। मध्य प्रदेश से दीपक बसर, Equality News के लिए।
देश की सर्वोच्च अदालत जनमानस को नए जमाने के मुताबिक मोड़ने की महत्वपूर्ण भूमिका बखूबी निभाती रही है। इसी कड़ी में सुप्रीम कोर्ट ने पिता की अपनी कमाई संपत्तियों में बेटियों के अधिकार को लेकर गुरुवार को एक बड़ा फैसला दिया है। देश की शीर्ष अदालत ने हिंदू परिवार की बेटियों को उस स्थिति में अपने भाइयों या किसी अन्य परिजन के मुकाबले पिता की संपत्ति में ज्यादा हकदार बताया है, जब पिता ने कोई वसीयतनामा नहीं बनाया हो और उनकी मृत्यु हो जाती हो। फैसले से संबंधित बात में कहा गया है कि बेटों के अलावा बेटियों को भी संपत्ति में बराबर का अधिकार मिलेगा। अगर बेटा नहीं है तो संबंधित विरासत पर बेटी का हक होगा। वहीं अगर हिंदू महिला यदि निसंतान और बिना वसीयत के देह त्याग करती है तो जो भी संपत्ति उसे विरासत में मिली है वो अपने मूल स्रोत के पास लौट जाएगी। न्यायमूर्ति एस अब्दुल नजीर और न्यायमूर्ति कृष्ण मुरारी की पीठ ने बंटवारे संबंधित मुकदमे के तहत फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को सिविल सेवा परीक्षा के एक उम्मीदवार की एक रीट याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया है। याचिकाकर्ता ने संघ लोक सेवा आयोग यानी सिविल सेवा परीक्षा 2020 की अंतिम चयन सूची को 50 प्रतिशत आरक्षण सीमा का उल्लंघन करने की सीमा तक रद्द करने की मांग की थी। उम्मीदवार के अनुसार सिविल सेवा परीक्षा 2020 की चयन सूची में 50 प्रतिशत आरक्षण सीमा का उल्लंघन किया गया। याचिकाकर्ता नीतीश शंकर 2020 की सिविल सेवा परीक्षा में उम्मीदवार थे। उन्होंने दलील दी थी कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग कोटा लागू करने से आरक्षण 60 प्रतिशत हो गया है और सामान्य वर्ग के लिए केवल 40 प्रतिशत पद ही बचे हैं। याचिका में तर्क दिया गया था कि यूपीएससी ने सामान्य वर्ग के तहत चौंतीस दशमलव पचपन फीसदी उम्मीदवारों की नियुक्ति की सिफारिश की है, जबकि आरक्षित वर्ग के तहत पैंसठ दशमलव चौवालीस फीसदी उम्मीदवारों के चयन की सिफारिश की गई है, जिससे चयन में गड़बड़ी हुई है। तमिल सिनेमा सहित देश के सभी कलाकार वर्गों के लिए एक बड़ी और सकारात्मक खबर सामने आई है, जहां दुनिया भर में सुर्खियां बटोर चुकी फिल्म जय भीम को इंटरनेशनल अवार्ड ऑस्कर के यूट्यूब चैनल ने अपने कलेक्शन में जगह दी है, जहां ऑस्कर यूट्यूब चैनल पर फिल्म के एक दृश्य को दिखाया गया है।
इसी उपलब्धि के साथ जय भीम तमिल सिनेमा में ऐसी पहली मूवी बन गई है जिसे ऑस्कर ने अपने यूट्यूब चैनल में फीचर किया हो। ऑस्कर एक विख्यात और दुनिया भर में फिल्मों के लिए मान्यता प्राप्त बड़ा सम्मान है। वही इस मुद्दे से अभिनेता सूर्या और संबंधित सभी टीम को लोग बधाइयां दे रहे हैं। फिल्म पिछले साल 2 नवंबर को रिलीज हुई थी, जिसे काफी सराहा गया था। जातीय भेदभाव को लेकर फिल्म बनाई गई थी, जिसे लोगों ने भरपूर प्यार दिया। ऑस्कर का अपने यूट्यूब चैनल पर इस फिल्म के दृश्य को प्रदर्शित करना अपने आप में एक सम्मान की बात है।
मध्य प्रदेश के बड़नगर के ग्राम असावत के ग्रामीण सरपंच की मनमानी से परेशान हैं। बता दें कि ग्राम असावत में ग्राम पंचायत का भवन जो करीब 40 वर्षों से बना हुआ है, वर्तमान में जीर्ण शीर्ण हो चुका है और पुराने भवन के स्थान पर नया भवन बनाना है, जिसकी स्वीकृति भी हो चुकी है, लेकिन सरपंच अपनी मनमानी करते हुए नजर आ रहे हैं।
मध्य प्रदेश के उज्जैन बड़नगर के ग्राम असावत के ग्रामीण सरपंच की मनमानी से परेशान हैं। बता दें कि ग्राम असावत में ग्राम पंचायत का भवन करीब 40 वर्षों से बना हुआ है, वर्तमान में जीर्ण शीर्ण हो चुका है और पुराने भवन के स्थान पर नया भवन बनाना है, जिसकी स्वीकृति भी हो चुकी है, लेकिन सरपंच अपनी मनमानी करते हुए उक्त ग्राम पंचायत भवन को पुरानी जगह, जहां ग्राम पंचायत के लिए दो बिस्वा जमीन आवंटित की गई है, वहां पर भवन न बनाते हुए उसे अन्य जगह बनवाना चाहते हैं, जिसके लिए पूर्व में ठहराव प्रस्ताव भी पारित हो चुका है, लेकिन ग्रामीण पंचायत भवन नई जगह बनाने का विरोध कर रहे हैं। ग्रामीणों का कहना है कि यदि ग्राम पंचायत भवन पुरानी जगह न बनाते हुए नई जगह बनाई गई तो ग्रामीणों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वर्तमान में पंचायत भवन ग्रामीणों के लिए सुविधाजनक है।
आज आपने किस संबंध में ज्ञापन दिया?
ग्राम पंचायत के संबंध में।
क्या हुआ ग्राम पंचायत?
नई ग्राम पंचायत स्वीकृत हुई है, जो पुरानी जगह पर बनाने के लिए आवेदन दिया है।
तो आपने आवेदन दिया तो अधिकारी ने क्या आश्वासन दिया आपको?
हमने एसडीएम साहब को नई पंचायत के लिए आवेदन दिया है कि जहां पुरानी पंचायत है वहीं पर नई पंचायत बनाया जाए। इसके संबंध में एसडीएम साहब को हमने ज्ञापन दिया।
ग्रामीणों की मांग को देखते हुए जनपद सीईओ प्रदीप कुमार पॉल ने ग्रामीणों को आश्वासन दिया है कि नवीन ग्राम पंचायत भवन वही बनेगा जहां ग्रामीण चाहते हैं।
नहीं नहीं नहीं, नहीं उन्होंने अपना ज्ञापन दिया, अपने मंशा जाहिर की है कि जहाँ पुराना ग्राम पंचायत भवन था या ग्राम पंचायत चलती थी, वहीं पर जो नया भवन सैंक्शन हुआ है वही होना चाहिए और इसको बड़ी गंभीरता से लिया जाएगा क्योंकि अधिकांश लोगों ने साइन करके दिया है और ये गंभीर विषय है, इसमें पूरा देखा जाएगा और जो गांव वालों की मंशा है वैसे ही किया जाएगा।
मध्य प्रदेश से दीपक बसेर, Equality News के लिए।
प्राइम टाइम बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। खबरों की अधिक जानकारी के लिए आज ही Equality शॉप ऐप को डाउनलोड करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।